हेलो दोस्तों नमस्कार आप देख रहे हैं Sports Factor और हम बात करने वाले डेली Capitals और गुजराट Titans के बीच होने वाले अगले मुकाबले की देखे बहुत है मुकाबले होने वाले डेली Capitals के बात करो तो एक मुकाबला हार करा रहे है वही गुजराट Titans इनका फॉर्म उनके साथ ह और पहला मुकाबला शांदार तरीके से चन्नी सुपरकेंस के लाव जीत कर आ रहे है थोड़ा सा confidence और मुराल अब होगा वही जिस तरीके से डेली Capitals हा रहे है थोड़ा सा concerned होगे कि हमारा कप्तान जो है रना बॉल 50 कर गया हमारे पास batting fluctuation हुआ बहुत बढ़े नामे लेक तो हम उसी विकट और वेदर प्रेडिक्शन की बारे में बात करने वाले कि या कुछ मौसम रहने वाले दिली में और कैसी पिच आपको देखने को मिल सकती है इस अगले मुकाबले में तो अरतिक पहले चलता है पिच पिच रिपोर्ट की तरफ क्या कुछ पिच पिच अप देखे एक चीज केहाँ पर आपको कहीं जगा कर आप पर आपको कहीं जगा गांस भी मिले की जहां पर जहां पर कुछ कछ पॉर्ड पर अच्छ पर बल्ले पर याइग ए पर बियां गए तो ऐसे ऑवर्ल देखे तो ड्राय भी रहता है इसाथी साथी साथ साथ इनिक तो बिलकुल जैसे रितिक ने बता है कि कैसे ड्राय रहता है विकेट और पिनर्स रोल में आते हैं और अगर मैं बात करो तो दिल्ली के पास तो बहुत बड़ी आटाक हो तो तो चांदी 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 हो जाते हैं लेकिन पिछला मुकाबले मैं यह सथ देखिपर को नहीं मिला थोड़े से महंगे साबित थे दोनों की गेंदबास चांदी प्यादावूंच अक्षे पड़े लेकिन फिलाल कि पिछला मुकाबला कहीं और तो यह मुकाबला है निये और दिल्ली में इसके चलते को तो दोनों बहुत जादा रोल मेर आएंगे और बात करूं तो मैं दूसरी टीम को वह भी कहीं नहीं कहीं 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 होगी कि अब हमारे पास में रहे तो पर आशित खान के साथ कौन सा दूसरा गेंबाज होगा और अब चलते है वेधर रिपोर्ट की तरफ तरफ तरितिक वेधर कैसे रह पर लेकिन यह है कि 19 से 23 डिगरी सेल्सियस के बीच में ठीक रहेगा थीक रहेगा क्योंकि अभी अभी के महीनों की शुरुआत ही हुए कोई जादा ऐसा नहीं रहेगा बिलकुर लेकिन थोड़ी बात गर्मी तो रहेगी थोड़ी बात तो नहीं होई जादा रहेगा अर हल कि क्रिक אitतर आ इतना एतना रॉज़ा थोड़ी बात तो यह कुछ गंल सकता काफी जादा पर थोड़ा बहुत हो सकता का च्साहाँ को ब्यु को मुझे को अफार लग नहीं रहता तु घु oneב में रहेए कि तो सब़ने को ठीक को हमने बता है कि कैसे त्राय विकर स्फिनर्स का रोल बहुत एहम होगा और सथ सथ वेदर में बताए कि 19 से 20 डिगरी के असपास 20-25 डिगरी के असपास यहां पर तापमा रहने वाला है और साथ की साथ यहां पर बारिश के बहुत काम आसार है लेकिन थोड़ी सी अनप्रिक्टिबल वेदर फिलाल दिल्ली में चल रहा है क देखने वाली बात हो की अगला मैच जो होने वाला है वहां पर कहीं वेदर एक स्पोइल स्पूट प्ले ना करें फिलाल इस वीडियो में इस वीडियो पसंद आयो तो यह से लाइक करें चैनल पर नहीं तो स्क्राइब जरूर करें